Hello friends, Smriti kitchen में एक नई रेसिपी के साथ आपका स्वागत है। तो आज हम आपको बनाना बताएंगे butter naan, जो कि आप घर में आसान तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए झटपट रेसिपी को शुरू करते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और bell icon को दबा दे, जिससे कि मेरी नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं।
Naan बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक बड़ा बर्तन लिया है और अब हम इसमें डाल लेंगे दो कप मैदा। आप चाहे तो क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और मैं अब इसमें एक कप आटा मिक्स करूँगी। आप चाहे तो आटा स्किप कर सकते हैं, ऐसे भी बना सकते हैं, पर आटा मिक्स करने से बहुत ही अच्छा बनता है naan. अब मैं यहाँ पे डालूँगी वन फोर्थ चम्मच बेकिंग सोडा, वन फोर्थ चम्मच बेकिंग पाउडर,
थोड़ी सी चीनी, थोड़ी सी नमक डाल लेंगे। अब हम इसमें डाल लेंगे एक कप ताज़ी दही।
अब मैं इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिला लूँगी।
अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी मिला के एक मुलायम डो बना करके तैयार कर लूँगी।
ये देखिए, इस तरह से हम मिला लेंगे।
हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। ये देखिए, एक मुलायम डो बनके तैयार हो गया है। तो अब हम इसको एक कपड़े से ढक के छोड़ देंगे। तो अब मैं इसको एक कपड़े से इस तरह से ढक दूंगी चारों तरफ से, और एक से दो घंटे के लिए इसी तरह से इसको छोड़ दूंगी।
ये देखिए, करीब दो घंटे के बाद हम इसको देख रहे हैं। तो देखिए, पहले से डबल हो गया है ये। देखिए कितना अच्छा ये फूल के तैयार हुआ है। तो अब हम इसमें मिला लेंगे एक चम्मच देसी घी
और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए, हमने घी को अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लिया है। तो ये बिल्कुल रेडी हो गया है। तो चलिए अब हम naan बनाना शुरू करते हैं। तो अब मैं सबसे पहले लोई बना के तैयार कर लूँगी। इस तरह से देखिए, ये देखिए हमने सारे लोई बना के तैयार कर लिए हैं। तो सबसे पहले हमने हाथ में थोड़ा सा घी लगा लिया है। उसके बाद हमने एक लोई को लिया है और इस तरह से गोल करते हुए इसको हम रोटी के जैसा बना लेंगे। और मैंने प्लेटफॉर्म को अच्छी तरह से साफ़ कर दिया है। तो चलिए अब हम बेलना शुरू करते हैं। तो मैं आज इसको एकदम रेस्टोरेंट लाइक बनाऊंगी। तो इसका मैं शेप गोल नहीं बना रही हूँ, मैं थोड़ा लंबा लुक दूंगी इसको। ये देखिए कि बिल्कुल एकदम रेस्टोरेंट जैसा लगे।
अब मैं इसके ऊपर चारों तरफ से इस तरह से पानी लगा लूँगी ताकि तवे में अच्छी तरह से naan चिपक जाए। तवे को हमने पहले से गर्म कर लिया था। ये देखिए कितना अच्छा से फूल रहा है।
अब मैं तवे को पलट के इस तरह से सेक लूँगी। ये देखिए कितना अच्छा से फूल रहा है। ये देखिए कितना अच्छा हमारा naan बनके तैयार हुआ है। तो अब मैं इसमें घी या बटर लगा लूँगी। ये देखिए हमने दोनों तरफ से अच्छी तरह से सेक लिया है। तो अब मैं इसमें घी लगा लूँगी चारों तरफ से। तो हमारा ये Butter naan बनके तैयार हो गया है। तो आप लोग भी इस तरह से एक बार घर में ज़रूर बना के देखिए Butter naan. ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है।
तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।